हाई फ्रेंज तो पिछली जितनी भी विडियोज आई हैं उनमें कई कमेंट्स आए और मुझे कई पर्सनल मेसेज़िस आए कि सर आप क्या स्प्लिट फॉलो करते हैं और कितने दिन वर्काउट करना नेसिसरी है हफते में क्योंकि बहुत सारे लोग वर्किंग हैं बहुत लुग दिन में दस तस बाराँ वारा घंटे काम कर रहे हैं तो वो रोज नहीं वर्काउट कर पाते हैं कई बार आफिस की वजए से, काम की वजज़े से, फैमली की वज़े से और सिम्पल ठकान की वज़े से और मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया भी हुआ है कि अगर आप बहुत जाला थके होएं यह डोंट हाफ टो गोड़े वो फायदा करने के वजाए नुकसान भी कर सकता है तो actual split क्या होना चाहिए कितने दिन आपको workout करने की जरूरत है कितने दिन आपको rest दे लेना चाहिए और कितने दिन workout करके आपको maximal results मिलेंगे आज हम इस बारम बात करेंगे तो कितने दिन हफते में workout करना चाहिए यह एक बहुत ही dicey question है आप अपने trainer से पूछेंगे तो वो आपको कुछ जवाब देगा आप अपने nutritionist से पूछेंगे वो आपको कुछ और जवाब देगा आप किसी और personal trainer से पूछेंगे वो आपको अलग जवाब देगा आप किसी यूट्यूवर से पूछेंगे वो आपको अलग जवाब देगा और बॉडी सबकी बनी होई होगी तो दिक्कत यहाती है कि किसको फॉलो करा जाए किसकी बात को हम मानें एवर आगराप गूगल बाबा पे सर्च करेंगे और आप स्टैडीज निकालेंगे अगर आप मेरी तरह स्टैड्डी औरियंटरपरसेंगे तो तो आपको स्टैड भी इतनी कॉन्स्लिक्टिंग रिजक्ञ्क वाली मिलनगी और इतनी सारी मिलनगी कि आपका दिमाग खराब हो जाएगा पड़ते पड़ते आपको यह नहीं समझाएगा कि कितने दिन जाए कितने दिन ना जाए हो सकता है थकार के जिम करना ही छोड़ दें तो आपके लिए मैंने मोर दें 20 स्टडीज पड़ी है 1988 से लेके 2020 तक जितनी भी स्टडीज इस पर हुई है जितनी भी गुड रिव्यू आर्टिकल्स है वो सारे मैंने पड़े हैं और उनको एक सिंपल भाशा में उनका जो कंक्लूजन है जो कंबाइन कंक्लूजन उससे डराइव किया दा सकता है उ आपको हफते में पांस दिन करना चाहिए और इन तीनों सवालों का जवाब नहीं भी हो सकता है यह आपके गोल पर डिपेंड करता है अगर आपका गोल फाइट लॉस है तो आप हफते में चार या पांस दिन भी वर्क आउट कर सकते हैं तो उसमें पांच या इवन छे दि हफते में तीन दिन में अगर आप इनफ वॉल्यूम इनफ इंटेंसिटी और इनफ मसल ग्रूप्स को रिक्रूट कर पा गए तो तीन दिन भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा देखिए देन नमबर ओफ डेज यू वर्क आउट इस नॉट रहली दा इंपॉर् प्रेजली चीज़ है यू आर वर्किंग आउट एवरी मसल ग्रूप एट लीस ट्वाइस वीक यानि आप हर पार्ट को अपने बॉडी के हफते में दो बार कर रहे हैं तो अगर तो आप बिगिनर हैं और आप फुल बॉडी वर्क आउट्स कर रहे हैं तो यह हफते में ती करने का कि आप सारे बॉडी पार्ट को इंक्लूड कर रहे हैं तो बिगिनर्स के लिए तो मिक्स मारना बहुत अच्छी चीज़ है और बिगिनर्स के लिए यह फायरमन पी होता है जो शुरुआत में जिम मारते हैं आप लेकिंग अगर वो महीना भर भी मिक्स मारते हैं तो बनते हैं उतनी वॉल्यूम एक्सराइज की इनफ नहीं होती है मसल फाइबर्स को स्विमिलेट करने के लिए और एक इनहांस आथलीट एक प्रोफेशनल आथलीट और एक ट्रेंड आथलीट जो कुछ टाइम से जिम जा रहा है उसके लिए सारे वरकाउट में फुल बॉड नहीं होगी और आप फुल बॉडी को स्विमिलेट कर पाएंगे अफ्ते में तीन बार में लेकिन जैसे जैसे आप एक ट्रेंड एथलीट बनते हैं आपकी मसल्स ग्रो करती हैं उनमें स्ट्रेंट स्टैमिना एंडिवरंस आता है आपको जादा वेट उठाना पकता है और आपके मसल्स फाइवर्स जादा फटते हैं जादा थकते हैं तो आपको मस्कुलर फटीग सेंट्रल नर्वर्स सिस्टम फटीग यह दोनों जादा होते हैं तो आप देखेंगे कभी बी कोई एन्हांस अथलीट कभी एक टाइम पे दो या तीन पार्ट से जादा नहीं मारत करता है फुल बॉडी वर्काउट यूजुली ट्रेंड और एन्हांस अथलीट नहीं करते हैं जो भी हाई लेवल में बॉडी बॉल्डिंग कर रहा है वो एक टाइम पे एक या दो या मैक्सिमम तीन पार्ट पे फोकस करता है वो कुछ ना कुछ स्प्लिट जरूर करता है चाहे वो पुश-pull split हो चाहे वो opposite muscle split हो कि आपने एक दिन बायट रहे मार लिया एक दिन चेस्ट पैक मार लिया एक दिन श्वल्डर लेक्स मार लिया या ऐसा कोई combination बना के लेकिन दो या तीन पार्ट से जादा एक टाइम पे नहीं क्यूंकि आपको अपनी volume पूरी करने ह कि अगर आप beginner हैं तो आपके लिए हफते में तीन बार enough है लेकिन अगर आपको कुछ time हो गया है जिम जाते हुए आपको कुछ results मिल गए है तो ताकि आपके results प्लाटू ना करें आप फ्लाट आउट बढ़नी बंद ना हो जाए मसल उसके लिए आपको अपनी वर्काउट की intensity, volume और frequency बढ़ाने पड़ेगी तो इसमें हमने कवर कर लिया पहला पॉइंट कि आप दो बार एक मसल पार्ट को हफते में ट्रेन कर रहे हैं और दूसरा कि आप enough volume, enough intensity से वर्काउट कर रहे हैं कि आपके सारे muscle fibers recruit हो रहे हैं उस वर्काउट में तीसरा point जो आता है वो यह है कि आप enough intensity से वर्काउट कर रहे हैं कि आप अपनी maximal capacity तक उस muscle fiber को पूरा निचोड देते हैं क्योंकि अगर आप बहुत सारे parts एक साथ करेंगे तो आप देखेंगे कि आप एक तो mentally भी exhaust हो जाएंगे और आप physically भी exhaust हो जाएंगे अगले दिन आप से धंसे वर्काउट नहीं होगा और उस वर्काउट के भी towards the end जो आप आप आखरी के 5 यचे या इवन 8 सेट मारेंगे उनमें आप उतना दम नहीं लगा पाएंगे आपके सामने एक study रख रहा हूँ जिसमें clearly लिखा है whether you work out 3 days a week और you work out 6 days a week दोनों में result बराबर होगा अगर ये तीन requirements फुल्फिल की जा रहे हैंगे तो summarize करते हुए इस वीडियो में जो हमने सीखी चीज़ें वह ये थी कि आपको हर muscle group को हफ़ते में दो बार work out करना है आपको to your maximal capacity अपने सारे muscle fibers को include करना है अपने सारे parts को include करना है आपको to your maximal capacity weight उठाना है अपने पूरी volume training रखनी है एक साथ बहुत सारे parts के चक्कर में नहीं पढ़ना है until or unless you are a beginner अगर आपको gym करते हैं थोड़ा time हो गया है तो एक साथ बहुत सारे parts ना train करें और अगर आप fat loss diet पे हैं या fat loss regimen पे हैं तो आप 4-5 even 6 दिन workout कर सकते हैं it doesn't matter as long as your calorie intake is less and you are burning more calories than you are taking तो यह एक सैंपल मैं आपके सामने रख रहा हूं for beginners three days a week full body workout is more than enough for little more advanced athletes for people who have been going to the gym for some time आपको कुछ time हो गया है जाते होगे तो चार से पांच दिन हफते में enough होता है heavy training का और people who are very high level athletes even using some performance and handling drugs like steroids उनके लिए हफते में छे दिन भी workout बहुत अच्छे results देगा क्योंकि उनके muscle fibers के पस capacity है capability है उसको repair कर तो आप इस video को देखने के बाद आपको यह सवाल अपने किसी भी trainer से नहीं पूछना पड़ेगा कि सब मैं कितने रेस्टे ले सकता हूं क्या आज मैं चुट्टी मानूं क्या मैं कल चुट्टी मानूं कितने दिन क्या मैं workout करूं क्या मैं पूरे हफते सातों दिन workout करूं क्या उसका कोई फायदा है अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि लोगों के दिमाग से यह सवाल पूरी क्लारिटी के साथ अच्छे से साइन्टेफिक एक्स्पिनेशन के साथ निकल जाए तिल नेक्स ताइम थैंक यू फर वाचिंग लेट्स मेक इंडिया फिट तोगेदर